मीसो एक ऐसा स्टार्ट अप है जिसके जरीए करीब 2 करोड भारती हर महीने घर बेटे 25,000 रुपए तक की कमाई कर रही है मीसो में फेस्बुक से लेके सोप्ट बैंक तक ने फंडिंग कर रखी है हाल ही में मीसो को यूनिकॉन स्टार्ट अप का दर्जा मिला है आप भी मीसो के जरीए हर महीने 1000 रुपए कमा सकते हैं वो भी बिना किसी इन्वेस्टमेंट के आखिर मीसो क्या है कैसे काम करता है और इसका बिजनस मोडल इसे यह सब कैसे अलाव करता है इस वीडियो आप मोई समझेंगे तो चालिए शुरू करते हैं मीसो एक भारतिय सोशल कॉमर्स प्लेटफोम है यह एक ऐसा ओनलाइन प्लेटफोम है जहां पर आप भी बिना किसी इन्वेस्टमेंट के पैसा कमाना सुरू कर सकते हैं मिसो एक परकार का एक online shopping platform है लेकिन ये platform मुख्य रूप से buyers के लिए नहीं बलकि reseller के लिए है इस platform पर 3,000,000 से ज्यादा products आपको मिलेंगे जो कि आपको wholesale rate में मिलेंगे लेकिन आप उन्हें market rate में बेचके अपना commission कमा सकते हैं जैसे कि मान लीजी कि एक mobile है जिसकी wholesale rate 5,000 रुपे लेकिन market में शोप की पर उसे 6,000 रुपे में बेचते हैं तो मिसो एप की मुदद से आप उस mobile को बेचके commission कमा सकते हैं अभी क्योंकि उस mobile की wholesale rate 5,000 रुपे इसलिए आप खुद से अपना मन चाहा commission उस wholesale rate में add कर सकते हैं उस product को आप WhatsApp और बागी social media platform पर share करके बेच सकते हैं जब भी कोई व्यक्ति इस product को खरीदेगा तो जितने भी एक्स्ट्रा पैसे आप add करेंगे वो पैसे आपके back account में आ जाएंगे मिसो एप से पैसे कमाने के लिए तीन simple steps को follow करने होते हैं पहला step है browsing सबसे पहले अपने mobile में Play Store से मिसो आपको download करें उसमें अपना account बनाएं और अपने account में सारी detail को add करें उसके बाद मिसो के सारे product आपके सामने होंगे आपको ये decide करना होगा कि आप कौन सा product बेच सकते हैं इसके अलावब जब भी मिसो एप पर कुई नया product आएगा तो उसकी सूचना आपको notification द्वारा मिल जाएंगी दूसरा step है shares जब भी कोई ऐसा product मिल जाए जिससे आप अपने दोस्तों family ये अरिसेदार के साथ share करके बेच सकते हैं तो आपको उस product को select करना है उसमें अपना commission add करना है उसके बाद facebook, whatsapp और बागी social media platform पर अपने दोस्तों क्षाथ share करना है जब भी आप उस product को share करेंगे तो उस product की photos के साथ सारी जानकारी भी आपके दोस्त के पास चली जाएगी इसके अलावा आपको अलग से उस product के बारे में बताने की कोई भी जरूरत नहीं पड़ेगी तीसरा step है earn जब आपके दोरा share किया गया कोई भी product खरीदेगा और जब delivery complete हो जाएगी तो उसके बाद product पर जितना भी commission होगा वो आपके account में तुरंद आ जाएगा मिसो delivery भी खुद करता है इसलिए आपको delivery की भी कोई headache नहीं है मिसो की presence भारत के 700 से ज्यादा शहरों में एक मिलीन से ज्यादा dealers मिसो पे लिस्टेड है और दो करोड से ज्यादा reseller मिसो से जुड़ी हुए 2015 में IITN विदित आत्रे और संजी बर्न वाल ने मिसो की सिरुवात करी थी मिसो के करीब 750 करमचारी है मिसो के maximum user टायर 2, 3 एन टायर 4 से है अब समझते हैं कि मिसो का business model क्या है मिसो एक reseller e-commerce platform है यानि कि e-commerce players जैसे Amazon और Flipkart की तरह मिसो consumer को direct सामान नहीं बेचता बलकि मिसो के user एक online seller ही होती है वो अपने social media circle में ही सामान बेचती है मिसो खुद कोई भी product manufacture नहीं करता बलकि विवन तरह के wholesaler manufacturer और distributor के साथ टायप किया होता है reseller से order मिलने पर मिसो wholesaler का order की detail forward करता है अपने deliver partner के जरिए delivery को deliver कर देता है customer के यहां मिसो पूरी purchasing process में एक aggregator का role play करता है तो चलिए समझते हैं मिसो के earning source क्या क्या है मिसो का first earning source है commission ठीक फिलिपकाट और amazon की तरह मिसो भी हर एक order पर commission चार्ज करता है यह commission product wise वेरी करते है जनरली 10-20% के बीच commission रहता है दूसरा step है logistics मिसो after all एक e-commerce platform ही है जिसमे product delivery एहम है हर एक order का shipping charge लगता है और यह मिसो के लिए एक source of income है थर्ड income source है rank push मिसो के platform पर कोई भी dealer अपनी rank को उपर लाना चाहता है ताकि उसमें sales में जाफा हो इसके लिए मिसो को एक certain amount pay करना पड़ता है यह भी मिसो के लिए एक income का source है और fourth source है others मिसो उन dealers पर penalty लगाता है जो late order dispatch करते हैं इस तरह किसे penalty भी एक source of revenue है प्रोपर डेटा की utilization से भी मिसो earning करता है अब समझते हैं funding and valuation of मिसो अगस्त 2016 में मिसो भारत की उन तीन कंपनिया में सामिल थी जिसे Y Combinator ने summer program के लिए select करा था और 1,20,000 dollar की seed funding secure करी थी इसके बाद October 2017 में सेफ पार्टनर ने 3.4 million dollar की मिसो में funding करी थी जून 2019 में मिसो भारत का पहला startup बना जिसमें Facebook ने investment किया मिसो में अब तक Sunwai Capital, DST Partners, Squire Capital, Nesper और Swapt Bank ने funding करी है जुलाई 2021 तक मिसो में 515.5 million dollar की funding हो चुकी थी और मिसो का valuation 2 billion dollar आगा जा रहा है यानि कि मिसो एक unicorn startup बन चुका है Financial year 2020 में मिसो का total revenue 346 करोड रुपे था हाला कि मिसो अभी भी एक loss making company ही है मिसो भारत का पहला reseller e-commerce startup जरूर है लेकिन एकलोता नहीं है मिसो के लिए मिसो के लिए अपनी category में competition तो है ही लेकिन Amazon और Flipkart से भी challenges मिसो को मिल रही है इसके अलावा मिसो की image अभी तक traditional Indian woman wearing product के रूप में ही समीत है ये कुछ negative factors है जो मिसो के साथ अभी तक जुड़े हुए मिसो की तरह नहीका पिछले कुछ सालों से एक pioneering e-commerce platform के रूप में उबराए नहीका के उपर हमारा एक detail वीडियो है उसकी link आपको उपर आई बटन में मिल जाएंगी money motivation और startup के लिए आप हमारे Instagram पेज को follow कर दकते हैं आपने अभी तक इस channel को subscribe नहीं है तो पली channel को subscribe करिए मिलते हैं के लिए वीडियो में तब तक चाओ